वीडियो देखकर अपनी राय जरूर दें, लाइक शेयर भी करें, न्यूज़ चैनल SUBSCRIBE कर लें। शुक्रिया। Panama case JIT report की खुफिया जल्द नंबर 10 खोल दी गई है। इसमें क्या है और इस जिल्द को खुफिया क्यों रखा गया? तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। Supreme court में पनामा केस की आखिरी समाअत के दौरान जज साहिबान ने JIT की जल्द नंबर 10 खोली, जिसका उन्होंने जायजा लिया, जबकि इस जल्द की मखसूस दस्तावेजात वजीर आजम के वकील ख्वाजा हारिस को दी गई थी। जराये के मुताबिक मुश्तरका तहकीकाती टीम JIT की रिपोर्ट की जल्द नंबर 10 में JIT के मुख्तलिफ ममालिक को लिखे गए खतूत और सवालात हैं। जराये के मुताबिक JIT ने बरतानिया, सऊदी अरब, दुबई और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड से मालूमात तलब की। जराये ने बताया कि स्विस और लक्समबर्ग में भी शरीफ खानदान के अकाउंट्स और जायदाद होने के इंकशाफ JIT के सामने आए, जिसके बाद उन्हें भी खतूत लिखे गए। ताहम दोनों ममालिक से कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। JIT ने जिन ममालिक को खतूत लिखे उनमें से सिर्फ दुबई और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स ने JIT की खतों किताबत का जवाब दिया। बरतानिया में जायदाद और सऊदी अरब के हवाले से जो सवालात किए गए उसके जवाब मौसूल नहीं हुआ। जराये ने बताया कि JIT ने इसी बुनियाद पर अदालत से दरख्वास्त की थी कि जिन ममालिक को खतूत लिखे हैं जब तक उनके जवाब मौसूल न हो तब तक जल्द नंबर 10 को वीडियो देखकर अपनी राय जरूर दें, लाइक शेयर भी करें, न्यूज़ चैनल SUBSCRIBE कर लें। शुक्रिया।